गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनीय वंदनीय प्रातः स्मरणीय परम पूजनीय गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर प्रारंभ करते हैं। विश्वकर्म प्रकाश ग्रंथ का अध्ययन चल रहा है और उसके अंतर्गत हम 26 श्लोक देख चुके हैं। अब श्लोक क्रमांक 27 से आरंभ कर रहे हैं। विषय है भूमि चयन। स्वाद के अनुसार, गंध के अनुसार तथा रंग के अनुसार भूमि चयन देख चुके हैं। अब आकार के अनुसार भूमि चयन को देखने का प्रयास करेंगे। हम देख चुके हैं कि भूमि के रंग, गंध, स्वाद के माध्यम से रंग, गंध, स्वाद के गुण बताए गए। अब भूमि के आकार के माध्यम से भूमि के आकार के गुण बता रहे हैं। जो भूमि का आकार कहा, जो भूखंड का आकार कहा, जो प्लॉट का आकार कहा, शुभ या अशुभ, सामान्य रूप से वो उस आकार का गुण है। चाहे प्लॉट उस आकार का हो, चाहे कॉलोनी उस आकार की हो, चाहे नगर उस आकार का हो, चाहे कमरा उस आकार का हो, उसका गुण वही रहेगा सामान्य रूप से। वैसा आकार ड्रॉ करके, चित्रित करके दीवार पर लगाने पर भी उसका वही गुण रहेगा। तो भूमि के आकार के माध्यम से आकार के गुण बताएँ। अब शुभ आकार का वर्णन करते हुए श्लोक क्रमांक 27 में बताते हैं, चतुरस्रा द्वीपाकाराम सिंहोक्ष श्वे सिंहो सिंहो उक्ष अश्वेभिरूपिणी वृत्तंश भृद्पीठंश त्रिशूलम लिंग सन्निभम प्रासाद ध्वज कुंभादि देवानामपि दुर्लभम। ऐसा कहा है कि देखो, जिस भूमि का आकार चौकोर हो, वर्गाकार हो, जो भूमि आयताकार हो, सिंह के आकार की हो, बैल के आकार की हो, घोड़े के समान आकार वाली हो, गोल हो, भद्रपीठ के समान जिसका आकार हो, त्रिशूल अथवा या तथा लिंग के समान आभा वाली हो, आकार वाली हो, प्रसाद, प्रासाद यानी महल है, उसके ध्वज के समान हो और घड़े के समान आकार वाली भूमि देवताओं के लिए भी दुर्लभ है, अर्थात बहुत शुभ है। तो जो शुभ आकार बताए, उनमें कहा चौकोर अर्थात वर्गाकार, इस समय वर्गाकार, चतुरश्रा वर्गाकार, द्वीपाकारम, हाथी की समान आकार वाली अर्थात आयताकार, सिंह सिंह के समान, उक्ष बेल के समान, अश्व घोड़े के समान, वृत्त गोल भद्रपीठ के समान, त्रिशूल और लिंग के समान, प्रासाद की ध्वजा के समान और कुंभ आदि, घड़े आदि के समान जो भूमि हो, ऐसी भूमि देवताओं को भी दुर्लभ है, अर्थात बहुत शुभ है, ये शुभ आकार है। आगे इनके परिणाम भी आएँगे, किस आकार का क्या शुभ परिणाम होता है। अशुभ आकार के संबंध में कहते हैं, त्रिकोणम शकटाकारम शूर्प व्यजन सन्निभाम मुर्जाकारम सदृशाम सर्प मंडूक रूपिणीम खर अजगर साकांक्षाम वक्रा त्रिपुटा त्रिपिट रूपिणीम मुद्गराभाम तथो उलूका उलूक काक सर्पनिभाम तथा सुक्रोष्ट अज्य सदृश्याम धनुषम परशुरूपिणीम क्रकलाश शवाकाराम दुर्गम्याम च विवर्जयेत। कैसी भूमि को छोड़ देना, विवर्ज कर देना, छोड़ देना। कहा जिसका आकार त्रिकोण के समान हो, शकट गाड़े के समान हो, गाड़ी के समान हो, सूर्प सूपड़े के समान हो, व्यजन पंखे के समान हो, मुरज के समान हो, सर्प के समान, मेढक के समान आकार वाली भूमि को छोड़ देना चाहिए, त्याग देना चाहिए, उस पर निर्माण कार्य नहीं करना चाहिए। खर गधे के समान हो, अजगर के समान हो, वक्र हो, टेढ़ी मेढ़ी हो, चिपिट चिमटे के समान हो, मुदगर के समान हो, उल्लू के समान हो, कौवे के समान हो, सर्प के समान हो।
सुअर के समान हो, ऊँट के समान हो, बकरी के समान हो, जिसका आकार हो, जिस भूमि का, और कैसी हो, धनुष के समान आकार वाली हो, परसे के समान आकार वाली हो, क्रकलास के समान आकार वाली हो, है ना, गिरगिट के समान आकार वाली हो, और कैसी, शव के समान लंबी, मुर्दे के समान, ऐसी भूमि को भी छोड़ देना चाहिए। और कहा दुर्गम्य, जहाँ पर जाना कष्टदायक। तो विभिन्न प्रकार के आकार बताए, इन आकार के समान भूमि हो तो उसको छोड़ देना चाहिए। तात्पर्य क्या है कि ऐसे आकार का प्रयोग यदि हमने ड्राइंग के रूप में, पेंटिंग के रूप में, चित्र के रूप में भी किया तो ये आकार अशुभ है। भूमि के शुभ आकार बताए, भूमि के अशुभ आकार बताए, आकार के माध्यम से आकार के गुण बताए, गुण आगे आएँगे, अभी शुभ अशुभ में विभाजित किया। तो क्या बताया कि ये ये आकार जो है ये अशुभ है, उसके पहले जो आकार बताए वे शुभ हैं। तो जो शुभ आकार है उस प्रकार की यदि नगर संरचना हो, टाउन प्लानिंग हो, उस आकार का यदि प्लॉट हो, उस आकार का यदि कमरा हो, तो ये शुभ है। आंतरिक सज्जा में भी इन आकारों का जब हम प्रयोग करेंगे तो शुभ है। और फिर अशुभ आकार का वर्णन किया कि जो त्रिकोण है और सुपड़े के समान है, सर्प के समान है, पंखे के समान है, धनुष के समान है, इनको कहा कि ये अशुभ है। तो सामान्य रूप से ये आकार के गुण हैं, है ना। तो इन आकारों का प्रयोग यदि आंतरिक सज्जा में करेंगे तो भी अशुभ है। ये मोटा नियम समझ के रखना, भूमि के आकार के माध्यम से, भूमि के रंग के माध्यम से, भूमि के गंध के माध्यम से, भूमि के स्वाद के माध्यम से, रंग, गंध, स्वाद और आकार के गुण बताए गए। तो ये वास्तु शोधन का भी एक तरह से सशक्त माध्यम है। चलें आगे देखते हैं। आगे श्लोक क्रमांक 31 में कहते हैं, मनोरा मनोरमा च या भूमि ही परीक्षेत प्रयत्नतः, जिस भूमि पर जाने पर मन रम जाए, अच्छा लगे, उस भूमि की प्रयत्न से परीक्षा करनी चाहिए। भूमि परीक्षण का विधि का वर्णन आगे आएगा। क्या कहा कि जहाँ आपको किसी भूमि पर, भूखंड पर जब आप जाते हैं, आपका चित्त शांत है, स्थिर है, प्रसन्न है पहले से, और ऐसे प्लॉट पर, भूमि पर जब आप जाते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है, मनोरम लगती है, मन को रम जाए ऐसी लगती है, मन वहाँ जाके रम जाए।
थोड़ी देर का सोच के गए, पाँच मिनट का, दस मिनट का, और आधे घंटे भी अच्छा लगा, और उसके बाद भी अच्छा लग रहा है कि जाने का मन नहीं हो रहा है। ऐसी भूमि की प्रयत्न से परीक्षा करना चाहिए, अर्थात यह भूमि शुभ है। और शुभ भूमि कैसी है आकार के अतिरिक्त? कहा, द्वितीय दृढ़ भूमिश्च निम्ना च उत्तर पूर्व के गंभीरा ब्राह्मणी भूमिर नृपाणाम तुंगम आश्रिता वेश्यानाम समभूमिश्च शूद्राणाम विकटा स्मृता। सर्वेषां चैव वर्णानां समभूमि शुभावह वहा। क्या कहा कि जिस भूमि का झुकाव प्लव उत्तर तथा पूर्व दिशा में हो, जो भूमि दृढ़ हो वह दूसरी भूमि कही गई है। ब्राह्मण के लिए गंभीर भूमि, क्षत्रियों के लिए ऊँची भूमि, राजाओं के लिए ऊँची भूमि, वैश्यों के लिए समतल भूमि और शूद्रों के लिए विकट भूमि शुभ कही गई है तथा सभी के लिए समतल भूमि शुभ कही गई है। अब बता रहे हैं कि जिस भूमि का प्लव, जिस भूमि का झुकाव उत्तर दिशा की हो और हो, पूर्व दिशा की ओर हो, उत्तर पूर्व की ओर हो, ऐसी भूमि को क्या बताया? ऐसी भूमि को शुभ बताया कि सूर्य जो है उसका जो रेडिएशन है मॉर्निंग सन का, वो उस प्लॉट पर, भूखंड पर आता है। दूसरा कहा वर्ण के अनुसार कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य के लिए गंभीर, ऊँची, समतल और विकट भूमि क्रम से शुभ है। ब्राह्मण का कार्य है अध्ययन, अध्यापन, मनन, चिंतन, ध्यान, साधना, परोपकार, इनसे संबंधित उसकी एक्टिविटीज हैं। तो इसके लिए कहा गया कि जो भूमि गंभीर हो, जहाँ बहुत ज्यादा आवागमन ना हो, शोरगुल ना हो, ऐसी लोकेशन हो, ऐसा वातावरण हो जो उसके कार्य में सहायक हो, तो कहा गंभीर भूमि शुभ। राजाओं के लिए कहा ऊँची भूमि शुभ है, हाइट पर होना चाहिए, ऊंचाई पर होना चाहिए, निरीक्षण की दृष्टि से, सुरक्षा की दृष्टि से इत्यादि। वैश्य के लिए कहा समतल भूमि शुभ है, आवागमन के साधन हो, व्यापार की सुविधा हो, सामान या माल लाने ले जाने की सुविधा हो, तो कहा समतल भूमि शुभ है। और फिर यदि कोई भूमि ऐसी हो जो बच जाए, विकट हो, वो कह दिया शूद्रों के लिए शुभ है, और सभी के लिए समतल भूमि शुभ बता दी कि समतल जो है वो सभी के लिए शुभ है। उसके पश्चात कह रहे हैं शुक्ल वर्णा च सर्वेषां शुभा भूमि उदाहृता।
सफ़ेद रंग की भूमि सभी वर्णों के लिए शुभ है है ना? पहले सफ़ेद ब्राह्मण के लिए शुभ कही, फिर कहा सफ़ेद भूमि सर्वेशाम सभी के लिए शुभ कही गई है। जैसा उसमें प्रॉपर्टी या गुण विकसित करना चाहेंगे, उन गुणों के विकास में सफ़ेद भूमि, सफ़ेद रंग सहायक होगा, सबके लिए शुभ का। तो यहाँ अभी भूमि चयन का अन्य विचार किया। उसके पश्चात श्लोक क्रमांक चौंतीस में देखें, वनस्पति के आधार पर भूमि चयन का वर्णन है। कुशकाश युता ब्राह्मी दूर्वा नृपति वर्गगा फल पुष्प लता वेश्या शूद्राणाम तृण संयुता। वनस्पति के आधार पर कहा कि जिस भूमि पर कुश हो, काश हो, इनसे युक्त हो, वो ब्राह्मण के लिए शुभ है। दूर्वा से युक्त भूमि राजा के लिए शुभ कहा। फल फूल पुष्पलता से युक्त भूमि वैश्य के लिए शुभ कहा और घास से युक्त भूमि शूद्र के लिए शुभ कहा। जैसे पहले कहा कि भूमि के रंग गंध आकार के माध्यम से भूमि आकार के रंग गंध स्वाद, जैसे पहले कहा कि भूमि के रंग गंध स्वाद आकार के माध्यम से रंग गंध स्वाद आकार के गुण बताए, तो यहाँ भी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र के गुण को यदि इन्हांस करना हो, बढ़ाना हो, तो वनस्पति भी बता दी सांकेतिक रूप से कि कुश और काश इसका जब प्रयोग करते हैं तो ब्राह्मणोचित गुण विकसित होते हैं। दूर्वा से क्षत्रियोचित गुण, फल पुष्प लता आदि वैश्योचित गुण और तृण आदि से जो भूमि युक्त है वो क्षत्रियोचित शूद्रोचित गुणों को बढ़ाने में सहायक होती है। फिर आसपास के परिवेश का चिंतन करते हैं। नदी घातृषिताम नदी घात्रश्रिताम तद्दन महापाषाण संयुक्ताम पर्वताग्रेषु संलग्नाम गर्ता विवर संयुक्ताम वक्राशूर्पनिभाम तद वद लुकटाभाम कुरूपिणीम मूसलाभाम महाघोराम वायुनाम वापि पीड़िताम वल्लभल्लुक संयुक्ताम मध्ये विकटरूपिणीम शवश्रगाल निभाम रुक्षा दंत के परिवारिताम चैत्य शमशान वल्मीक धूर्त कालय विवर्जिताम। कैसी कैसी भूमि को छोड़ देना, विवर्जित कर देना, उसके संबंध पे कह रहे हैं कि जो भूमि नदी के पात या घात पर आश्रित हो, जहाँ नदी का कटाव हो, उस जगह हो, जो भूमि में बड़े बड़े पत्थर हो, महापाषाण संयुताम, बड़े बड़े पत्थर हो, पथरीली भूमि हो, पर्वत के अग्रभाग पे स्थित हो, गड्ढे में हो, जिस भूमि में गड्ढे हो, छेद हो, जो टेढ़ी मेढ़ी हो, जो सर्प के समान दिखती हो, जो कुरूप हो, जो लकुट के समान दिखती हो, जो कैसी हो, मूसल के समान हो, बहुत घनघोर हो, और कैसी हो, जहाँ वायु का प्रकोप होता, बहुत तेज हवाएँ चलती हो। और कैसी हो सकती है भूमि जो अशुभ है, जहाँ भालू से युक्त हो, मध्य में विकट रूप हो, जो कुत्ते व सियार के समान आकार वाली हो, रूखी हो, जो नुकीले किनारे से युक्त हो, आसपास में कैसा हो, चैत्य हो, आराधना स्थल हो, शमशान हो, दीमक के घर हो, धूर्त के घर से लगी हुई हो, ऐसी सभी भूमियों को छोड़ देना चाहिए, विवर्ज, त्याग देना चाहिए। एक सूत्र है पतंजलि योग सूत्र में, हेयम दुखम अनागतम, जो आने वाला दुख है उसका त्याग कर सकते हैं, त्याग करना चाहिए। तो यहाँ वास्तुशास्त्र में ये बात बड़ी सटीक बैठती है। ऐसे प्लॉट का, ऐसे भूखंड का चयन नहीं करना चाहिए जो भविष्य में हमें कठिनाई दे। आगे इन सब लोकेशन का, परिवेश के परिणाम का भी वर्णन आएगा। क्या कहा, जो नदी का घात हो, जहाँ कटाव हो नदी का, जो पत्थरों से युक्त हो, पर्वत के अग्रभाग में हो, गड्ढे में हो, छिद्र में हो, टेढ़ी मेढ़ी हो, सूर्य के समान हो, लकुट के समान हो, कुरूप हो, मुसल के समान हो, इत्यादि। ये सब भूमि कैसी है, इनका परिणाम जो है वो दुखदाई है, दुख को देने वाली। तो क्या कह दिया, ऐसी भूमि को विवर्जयेत, छोड़ देना चाहिए। ऐसे आकार वाली भूमि, ऐसे लोकेशन वाली भूमि, गड्ढे से युक्त भूमि, छिद्र से युक्त भूमि, ऐसी भूमि पर निवास नहीं करना चाहिए। और क्या कहा भूमि के संदर्भ में, भूमि चयन के संदर्भ में, चतुष्पथ महावृक्ष देव मंत्री निवासिताम दुराश्रिताम च भूगर्त युक्ता चेव विवर्जयेत। जो भूमि चौराहे पर स्थित हो, चतुष्पथ जहाँ विभिन्न चार मार्ग आके मिलते हो, जिस भूमि पर बड़े और विशाल वृक्ष हों, जिस भूमि पर भूत आदि रहते हों, जो भूमि शहर से बहुत दूर हो, जो भूमि गड्ढे से युक्त हो, ऐसी भूमि का भी त्याग कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। आगे सबके परिणाम का भी विश्लेषण करेंगे। अभी भूमि चयन का वर्णन चल रहा है कि जो भूमि चौराहे पर है, बड़े बड़े वृक्ष लगे हुए हैं, जिस भूमि में, जो भूमि शहर से बहुत दूर है, जो भूमि गड्ढे में स्थित है, ऐसी भूमि का त्याग कर देना चाहिए, उसका चयन नहीं करना चाहिए, उस पर निर्माण कार्य आरंभ कर मकान निवास हेतु नहीं बनाना चाहिए। तो यहाँ तक भूमि चयन का वर्णन हुआ, इनके परिणाम आगे आएँगे। क्या देखा? रंग के माध्यम से कैसा रंग हो, गंध के माध्यम से कैसी गंध हो, स्वाद के माध्यम से कैसा स्वाद हो, वनस्पति के माध्यम से किस प्रकार की वनस्पति वहाँ स्वाभाविक रूप से उगती है, उससे भी भूमि के गुण पता चलते हैं। कहा जहाँ स्वाभाविक रूप से जो भूमि कुश और काश को उपजाने वाली है वो ब्राह्मणों के लिए शुभ है। जहाँ स्वाभाविक रूप से दूर्वा उगती है उस भूमि की सॉइल केमिस्ट्री ऐसी है, उसकी प्रॉपर्टी ऐसी है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉपर्टीज को इन्हांस करती है। जो भूमि फल और पुष्प से युक्त है, ऐसी भूमि स्वाभाविक रूप से वैश्वोचित गुणों को बढ़ाती है, बिजनेस टेंडेंसीज को इन्हांस करती है। और जो उपजाऊ नहीं है या तृण आदि जहाँ होते हैं, वो भूमि शूद्रोचित गुण को बढ़ाती है। तो वनस्पति के माध्यम से कहा। उसके पश्चात विभिन्न लोकेशंस बताई, आसपास का परिवेश बताया, वातावरण बताया कि धूर्त आदि न रहते हो, गड्ढे में ना हो, पाषाण से युक्त ना हो, यदि हो तो ऐसी भूमि को त्याग देना चाहिए, उस पर निर्माण कार्य नहीं करना चाहिए। आगामी पाठ में हम ये जो विभिन्न शुभ और अशुभ आकार देखे और जो अशुभ लोकेशंस देखी, परिवेश देखा, वातावरण देखा, उनके परिणामों का भी चिंतन करेंगे। आज इतना ही कह के वाणी को विराम देते हैं। ओम शांति शांति शांति।